हमारे चैनल पे वीवो के अलावा ओपो के भी बहुत सारे कमेंट आते हैं जहां पे हमसे पूछा जाता है कि सर एक वीडियो हमारे लिए ओपो के उपर बना ये जहां पे ओपो के फोन में लगे हुए फीन पैटर्न पास्वर्ड लोक को हम घर बैटे फिरी में अनलोक कर कर रहे हो चाहिए आपके फोन में पास्वर्ड लोक हो या फिर पैटर्न लोक हो आप घर बैठे अपने फोन को बिना कंप्यूटर बिना किसी भी डेटा लॉस आप अगले दो से त्री मिनेट में अनलोक कर पाएंगे तो चलिए आज कि इस इंपॉर्टन वीडियो को विद सबसे बखे तो आप अपने फोन को 50% चार्ज कर लिजेगा सिम कार्ड मेमोरी कार्ड को बाहर निकाल लीजेगा और जब आपका इतना हो जाए बिना देर किये फोन को आप टर्न आउफ कर देना है तो आपको आथा होगा इसके लिए आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि कैस जब तक कि आपके फोन में एक नया option ना आजाए जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं आपको छोड़ना नहीं है जब तक कि आपके फोन में एक नया option नहीं आएगा एक नया page नहीं आएगा आपको इसे प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और देख सकते तो यह आपको नहीं आएगा वावार अपो का logo आएगा तो आपको क्या करने हैं यहाप फोन में बॉल्यूम ijkohamala तो आपको फोन करके फोन में यहां पे press and hold किया नहीं छोड़ा है तो आपको अभी तक अभी छोड़ना भी नहीं है जब तक आपके फोन में एक नया पेज ना आ जाए एंड दोस्तो कुछी सेकंडर में आपको यहां पे देखने को मिल जाएगा जैसे कि इस फोन में आच चुका है सेम आपको वैसा ही आपके फोन में भी देखने को मिलेगा अब यहां पे सिंप्ली आपको लेंग्वेस सेलेक्ट करना है मैंने कर लिया अब यहां पे आपको इस साथ option देखने को मिलेंगे सबसे पहला काम आपको यहां पर क्या करना है इस एक प्लिक करना यहां पर जो कोड मिल रहा है तो यहां पर जो जो भी डिटा है वह आपका डिलिट जाएगा आपका phone फॉर्मेट हो जाएगा तो यहां पर क्या करना है इस code को डालना तो है लेकिन उल्टा डालना है वह भी पांच बार यहीं कि 0580 को हमें उल्टा डालना इस phone में 0850 करना है ठीक है 0850 यहार देखिए हमें 5 टाइम इस प्रोसेस को कम्प्लीट करना है be 50 दो बार- ребята जीडरो स्ल्षूद और देखेंगे आपको एक यहां पर बैक आने बाद SKS फोन को एक बार रिबूट कर देना है अपका हो जायेगा आपका फोन फिटिड्सफ ने लगेगा अब जब आपके फोन में यहां पर यह स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद का जो आपको प्रोसेस है वह हम बताते हैं क्या करना है लेकिन याद रखीगा वीडियो को आपको एक सेकेंड के लिए भी आपको बढ़ा कर नहीं देखना है क्योंकि मैं इस वीडियो को कहीं भी कट करके नही सोडी ऐसी चीज़ों को चिपाया है तो आपको ऐसा ना लगे कि मैंने इस फोन को नहीं किया है क्योंकि हमारे पास स्रविस इंटर है तो वहां पर हम लोग जब अनलॉक करते हैं तो कई बार फोन को यादा लॉक करके चले जाते हैं बाहर थोसे काम के लिए चाई पीने के के लिए लेकिन जब आप मैं वीडियो बनाता हूं उसके समय उठता भी नहीं हूं जब तक कि एक फोन का आप कंप्लीट वीडियो में ना बना लूँ इसलिए याद रखिए वीडियो को देखिए पूरा देखिए एक वार में देखिएगा आप सीख जाईएगा लॉक करन करना आपको सिंपली इमर्जन्सी कॉल प्याना है और यहाँ पर डाइल करना है अस्टाव है एक डबल नाइन एज जैसी आपने इस वीडियो डाला आपके फोन में इंजिनियर नाम का पेज चलाएगा या फिर आफ्टर सेल्स पेज नाम का पेज चलाएगा अब यहाँ प पे भी 5-6 option आपको देखने को मिल रहे हैं सबसे पहला काम क्या करना है जो सेकंड लास्ट यानि कि नंबर फोर पे डेटाबेस वर्शन हो सकता आपके फोन में यहां पे इसका नाम हो में बोर्ड वर्जन आप क्या करोगे इससे यहां पे आप कंटिन्यू सेवें टाइम्स यानि कि साथ बार आप इसे क्लिक करोगे तो चलिए इससे कंप्लीट करते हैं 1234567 इसके बद आपको यहां पे जो सबसे लास्ट में है रेडिंग रिसेट कंप्लीट इंडिकेटर इससे ओपन कर लेंगे अब जब आप इससे ओपन करोगे तो यह आपका यहां पर लिखा हुआ है तो समझी कि आपका कुछ अस्टेप आपने छोड़ दिया है वीडियो को पूरा देखिए फिर से दिखिएगा तो आपका भी इस तरह का पास का मैंसे चलाएगा फिलाल यहां पर आपको यहां पर ध्यान से देखना है मैं यहां पर कौन-क बार में कैंसल कर देना है फिर से आप इसे दुबारा खोलोगे दुबारा भी इसे कैंसल कर देना है तीसरी बार भी खोलोगे और तीसरी बार भी हमें इससे कैंसल कर देना है और इसे चौती बार जब खोलोगे इस बार हमें इस बार इसे कैंसल नहीं करना है नहीं करना है इस वर हम इसे okay कर देंगे and इसको आप समझो कि आपको चले आना है बापस से पुराने वाले पेज पे जो की है device debugging का एक नया पेज अब यहाँ पे जब दोस्तों आप पहुच जाओगे ना तो यहाँ पे आपको अपना दिमाग लगाना है क्या करना है और आपको मैं जो बता तक कि आप वीडियो में बताएगे सारे स्टेप को वन वाइवन अपने फोन में अपलाई नहीं करोगे ठीक है तो चली अब यहाँ पर क्या करना चली वह में बताता हूं आपको इस device debugging के पेज पे आपको नीची आना है जहां पर आपको देखने को मिलेगा एम सेंसर देख कर लोगे यहां पर नमबर वन पर ग्राफ इसे आप जैसे ही टच करोगे यहां पर आपको पहले की तरह दिखेगा एक स्वाइज आपस में यहां पर सिंक्रोडाइज कर रहे हैं यहां पर आपकी नुमेरिकल वैल्यू चेंज हो रही है तो यहां पर तीन सेकिन रुकना है और यहां पर आपको यहां पर बैक आजाना है अब यहां पर नमबर थर्ड पहें डेटा डिस्प्ले जैसी आप इसे क्लिक करोगे यहां पर इस तरह का लाइनिंग स्टार्ट हो गया जहां पर रेड ग्रीन एंड बुलू का आपको साइन देखने को मिलेगा तो आपको इस से बैक आना है एंड आपको अब क्या करना है एक लास्ट ऑप्शन पर आपको यहां पर काम करना और आपका फोन यहां पर अनलोक हो जाएगा क्या है सिंसर सिर्फ टेस्ट एंड कलिब्रेशन इससे आप यहां पर जैसे यह पिंड करोगे आपके फोन में दो तीन चार एक देखने को मिलेगा बट सब में एक option common है वो है सब में लिखा होगा operation not started जैसे कि आप यहां देख़ए operation not started आपको लिखा हुआ देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब सब को touch करके आपको start करना और एक test pass का message लगना है देख सकती है यहां पर दोनों फोन में आ गिया लेकिए हो सकता आपका एक फेल हो जाए एक आपका पास हो जाए ठीक है इदि आपका एक भी नहीं आ रहा है तो उसकेस में आप इसे इस तरह से पेजे जो option है उसे आपको touch करना है और यहां पर आपका android वर्जन दिख जाएगा आप इस android वर्जन को उतने बार क्लिक करोगे जितनी बार यहां पर android वर्जन लिखा हुआ है जैसे कि इस फोन में लिखा हुआ android वर्जन 12 तो मैं यहां पर इसे 12 टाइम क्लिक करूंगा 6 7 8 9 10 11 12 अब आपको यहां पर सिद्धिया करना बैक बैक करते हुए आपको होम स्क्रीन पर चले जाना जहां पर आपका लॉक स्क्रीन लगा हुआ था और दोस्तों आप देख सकते हैं आपका फोन यहां पर बिनस पास्वर्ड का यहां पर अनलोक हो गया है और आपका कोई भी डेटा लॉस नहीं हुआ आपका अप्लिकेशन फोटोज वीडियोज कॉन्टेक्ट ऐसे में सब मौजूद है और आपका फोन सक्सेस्फुली अनल जरूर करना ताकि उस डेट के इसाब से हम आपको जो उस दिन का जो परफेक्ट वीडियो है वह हम आपको दो से त्री घंटे में बना के दे देंगे जिसके बाद आप भी अपने फोन को घर बैटने अनलोक कर पाएंगे